Hello student, जय हिंद सभी साथियों को। तो आपके सामने एक बार फिर से हम हाजिर हुए हैं लेकर आपके SSC MTS का एक और प्रैक्टिस सेट, जो कि हमारा दसवां प्रैक्टिस सेट है। और आपको पता है यहाँ पर हम उस तरह के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं जिस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं या जिनके बहुत अधिक पूछे जाने की संभावना होती है। इसलिए जो है क्लास को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो क्लास को जो है कर दीजिएगा लाइक और शेयर, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो चलिए देखते हैं आज के इस प्रैक्टिस सेट में हमारे जो है किस तरह के क्वेश्चन हैं। तो ये है दोस्तों आज के हमारे प्रैक्टिस सेट का पहला क्वेश्चन। तो आपको हर रोज की तरह क्या करना है, वीडियो को रोककर जो है खुद से क्वेश्चन को लगाने की कोशिश जरूर करनी है, ठीक है। अब देखिए ये क्वेश्चन जो है हमारा मिक्स कोडिंग का है। तो यहाँ पर हमने आपको बताया था कि यहाँ पर बाईं तरफ कुछ वर्ड कॉमन होते हैं और उसी के जो कोड होते हैं दाईं तरफ वो भी कॉमन होते हैं। तो यहाँ पर अगर हम पहले और दूसरे स्टेटमेंट में देखें तो देखिए यहाँ पर हमें फ्लेम कॉमन दिख रहा है दोनों में, और इसके अलावा हमें ब्राइट दोनों में कॉमन दिख रहा है। तो इसका मतलब जब इधर हमारे दो वर्ड कॉमन है तो जो दाईं तरफ है इनके दो कोड भी कॉमन होंगे। अच्छा, ऐसे कोड आपको देखिए दो कौन कौन से दिख रहे हैं, हैज और एट the rate. तो यहाँ हैज और एट the rate जो है फ्लेम और ब्राइट के कोड हो जाएंगे, लेकिन यहाँ हम फिक्स नहीं बता सकते कि फ्लेम का कोड जो है एट the rate has होगा या फिर ब्राइट का कोड एट the rate और हैज में से कोई एक होगा। लेकिन हमसे यहाँ पर पूछा गया इज का कोड। अब देखिए इज ऊपर तो कहीं नहीं दिया है, तो यहाँ पर हमें नीचे बचा है इज और सम, और यहाँ पर दो कोड इनके बचे हैं स्टार और सेवन। अब देखिए इज का कोड या तो स्टार होगा या फिर सेवन होगा, लेकिन पक्का इन्हीं में से दोनों में से कोई एक होगा। तो यहाँ पर अगर हम ध्यान से ऑप्शन को देखें तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन सात नहीं दिया है, इसमें ऑप्शन सिर्फ स्टार दिया गया है। तो इसका मतलब इसका कोड क्या हो जाएगा, स्टार। हालांकि यहाँ पर राइट आंसर ये होगा कि इस इन, इसको जो है हम कंफर्म नहीं बता सकते स्टार होगा या सेवन होगा, तो स्टार या सेवन होगा, लेकिन जब ये ऑप्शन नहीं दिया है तो फिर हम स्टार को ही टिक करेंगे, यानी ऑप्शन नंबर फोर जो है यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखें तो ये भी हमारा कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है। अब यहाँ पर देखिए चार इधर चार लेटर दिए गए हैं और इधर आठ लेटर दिए गए हैं। तो चार से आठ लेटर कैसे बनाए जा सकते हैं? पक्का हर एक लेटर से ही दो लेटर बनाए गए होंगे। तो सबसे पहला काम है यहाँ पर हम लेटर की प्लेस वैल्यू लिख लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर जब हम प्लेस वैल्यू लिखेंगे चौदह, बारह, दो, छब्बीस, उन्नीस, सत्रह, बीस और अठारह। अब देखिए यहाँ से क्या कोई रिलेशन समझ में आ रहा है? देखिए एम की प्लेस वैल्यू तेरह है तो यहाँ पर चौदह है फिर बारह, तो हमें ये समझ आ रहा है कि तेरह से ठीक बाद में चौदह आता है और तेरह से ठीक पहले बारह आता है। इसी तरीके से देखें ए, तो ए के ठीक बाद दो आता है और ए के ठीक पहले जेड आता है यानी कि छब्बीस, ठीक है। इसी तरीके से अठारह के ठीक बाद उन्नीस आता है और अठारह से ठीक पहले सत्रह आता है। तो यहाँ पर किया क्या गया है, अब देखिए यहाँ पर भी ऐसे क्रॉस चेक आप इसको कर सकते हैं। तो सोलह के ठीक बाद सत्रह आता है तो ये सत्रह है, और सोलह के ठीक पहले पंद्रह आता है तो ये पंद्रह है। तो इसका मतलब ये है पांच। अब पांच के ठीक बाद जो है कौन सा लेटर आता है, तो पांच के ठीक बाद आता है छह यानी कि एफ, और पांच के ठीक पहले कौन सा लेटर आता है चार यानी कि डी। तो यहाँ पर देखिए कौन सा ऑप्शन हमारा जो है डी से शुरू है, एफ डी से शुरू है। तो देखिए एफ और डी से दो ऑप्शन शुरू है हमारे, पहले और तीसरे। अब जो है हम तीसरा लेटर चेक कर लें तो हमारा आंसर आ जाएगा। देखिए ए जो है एक नंबर पर आता है और ए के ठीक बाद दो होगा यानी कि बी, ठीक है।
तो यहाँ पर एफ डी बी जिस ऑप्शन में है वही हमारा सही हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर एक जो है वो हमारा राइट आंसर है। तो अब इसे आपको पूरा चेक करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो ये हो गए हमारे आज के पहले दो क्वेश्चन। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो अब देखिए क्वेश्चन नंबर तीन जो है हमारा, यहाँ पर एक हमें सीरीज दी गई है। अब यहाँ पर जो है दो संख्या हमें ब्रैकेट के अंदर दी गई हैं, तो यहाँ पर हमें ये बताना है कि कौन सी संख्या जो है ब्रैकेट वाली सही है या फिर दोनों गलत हैं या कोई एक सही है, ठीक है। अब अगर यहाँ से हम ध्यान से देखें तो ये चार लिखा है, पांच लिखा है और छह लिखा है। अच्छा, उसके बाद अगर देखें तो ये सोलह लिखा है। अब देखिए चार से सोलह, यहाँ से चार से सोलह बनाया गया होगा और हमें पता है सोलह जो होता है चार का स्क्वायर होता है। इसी तरीके से छत्तीस होता है छह का स्क्वायर। तो इसका मतलब यहाँ पर बीच में कौन सा पांच का स्क्वायर होना चाहिए, जबकि लिखा कितना है चौबीस और आना कितना चाहिए पच्चीस। तो इसका मतलब चौबीस संख्या गलत लिखी हुई है। अब अच्छा, इसके बाद अगर देखें तो यहाँ पर है साठ, फिर एक सौ पच्चीस, दो सौ सोलह। अब हमें पता है कि एक सौ पच्चीस जो है वो पांच का क्यूब होता है और इसी तरीके से दो सौ सोलह जो है वो छह का क्यूब होता है। तो इसका मतलब यहाँ पर हमारा चार का क्यूब आना चाहिए था, क्योंकि चार पाँच छः तीन ही नंबर है। तो चार का क्यूब चौंसठ होता है, तो इसका मतलब ये भी संख्या गलत लिखी हुई है। तो यहाँ पर कोष्टक में दोनों ही नंबर गलत लिखे हुए हैं, तो इसका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर जो सही हो जाएगा। कोष्टक में रखी दोनों संख्याएं क्या हैं, गलत हैं, ठीक है। तो यहाँ जो है स्क्वायर क्यूब का लॉजिक था। अब हम देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो यहाँ दो ग्रुप में हमें जो है नंबर दिए गए हैं। अब पहले ग्रुप में देखिए तो तीन पाँच सात है, दूसरे में ग्यारह तेरह सत्रह है। जो लॉजिक इसमें काम करेगा वही लॉजिक इसमें काम करेगा। फिर हमें देखना है कि ऐसा लॉजिक हमारा किस नंबर में है, किस ऑप्शन में काम कर रहा है। अब अगर यहाँ दोस्तों हम ध्यान से देखें कि नहीं दो नंबर का यूज करके तीसरा नंबर बनाया गया होगा, तो यहाँ पर कैसे बना सकते हैं। देखिए सात तीन का यूज करके क्या पांच बना सकते हैं, सात तीन दस, दस का आधा पांच हो जाएगा। क्या लॉजिक ये यहाँ काम कर रहा है, ग्यारह सत्रह तो अट्ठाईस होता है, अट्ठाईस का आधा चौदह हो जाएगा। तो ये लॉजिक यहाँ काम कर नहीं रहा है। अच्छा पाँच तीन आठ होता है, आठ माइनस एक सात हो सकता है, लेकिन यहाँ भी ये लॉजिक काम नहीं करेगा। तो आखिर यहाँ पर लॉजिक है क्या? देखिए ये यहाँ पर अभाज्य संख्याएं तीनों लिखी हुई हैं, तीन पाँच सात, और ये लगातार अभाज्य संख्याएं हैं। तीन, तीन के बाद पांच आती है, पांच के बाद सात आती है। तो अभाज्य संख्या होती क्या है, जो संख्या या तो खुद से कटे या फिर एक से कटे, वही अभाज्य संख्या होती है। इसके बाद देखिए ग्यारह, ग्यारह के बाद तेरह आती है अभाज्य संख्या, तेरह के बाद चौदह पंद्रह सोलह है नहीं, सीधे कौन सी आएगी सत्रह। तो अब देखिए ऐसा हमें किस ऑप्शन में दिख रहा है, देखिए सात, सात के बाद ग्यारह आएगी अभाज्य संख्या, लेकिन ग्यारह के बाद क्या सत्रह आएगी, ग्यारह के बाद तेरह आती है, इसका मतलब ये ऑप्शन गलत है। फिर पांच सात, अब सात के बाद कौन सी संख्या आएगी ग्यारह, जो कि यहाँ लिख, कितना लिखा है उन्नीस, तो ये भी गलत हो गया। सात ग्यारह, अब इक्कीस तो कोई अभाज्य संख्या होती नहीं, इसका मतलब सी ऑप्शन भी गलत है। तो राइट ऑप्शन कौन सा हो गया डी। देखिए तेरह, तेरह के बाद चौदह पंद्रह सोलह है नहीं, फिर सत्रह और सत्रह के बाद अठारह नहीं है, फिर उन्नीस, तो तेरह सत्रह उन्नीस, यही हमारा जो है राइट आंसर हो जाएगा। तो ये हमारे हो गए चार क्वेश्चन। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो अब ये क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, ये हमारा है इनइक्वलिटीज का, यानी असमानता। तो देखिए जब ये टॉपिक हमने कराया था तो वहां पर हमने आपको बताया था कि यहाँ पर जो है आंसर हम वरीयता के क्रम में देते हैं।
ठीक है, कुछ इस हिसाब से हमने वरीयता आपको बताई थी कि देखिए ये ऊपर जो सबसे लिखा है इनको हम क्या कहते हैं, दादाजी, फिर ये है हमारे पिताजी और ये उनका लड़का। तो हमने बताया था आपको कि अगर तीनों ही रास्ते में सिंबल आ रहे हैं, अगर लड़का भी आ रहा है, पिताजी भी आ रहे हैं, दादाजी भी आ रहे हैं, तो हम वरीयता किसको देंगे, हमेशा दादाजी को देंगे। और जब पिताजी कब आंसर बनेंगे, जब दादाजी रास्ते में नहीं आएंगे। इसी तरीके से जो है छोटे वाले सिंबल होते हैं, इनको भी हम ऐसे वरीयता क्रम में रखते हैं, एक दो तीन। अब जैसे यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि कौन सा निष्कर्ष यहाँ पर सही नहीं है, तो देखिए पहले हमें पता है यू से डी जाना है। अच्छा, यू हमें दिख रहा है पहले में, ये दो है हमें टुकड़ों में क्वेश्चन दिया गया है, तो यू से डी कैसे जाएंगे, यू पहले में है और डी कहाँ है हमारा, लास्ट वाले में। तो हमें पता है देखिए इन दोनों में कॉमन हमें कौन दिख रहा है, क्यू, यहाँ भी क्यू है, यहाँ भी क्यू है। तो हम जाएंगे पहले यू से क्यू और फिर क्यू से क्यू पर जंप करके डी तक पहुंचेंगे। तो देखिए जब आप यू से जेड जाओगे, पहले यू से जेड जाओगे तो आएगा रास्ते में बराबर। अब जेड से क्यू जब जाओगे तो इसको क्या पढ़ोगे आप, जेड छोटा है क्यू से, तो इसको आप हमेशा पढ़ोगे छोटा, जेड छोटा है क्यू से, क्योंकि हम जेड से पढ़ रहे हैं। अब क्यू से देखिए हम क्यू पर ही जंप कर जाएंगे और क्यू से डी तक जाएंगे। तो अब क्यू से डी आप क्या पढ़ोगे, क्यू छोटा है डी से, तो ये भी छोटा है। तो रास्ते में देखिए कौन आया है, लड़का आया है, दादाजी आए हैं, पिताजी तो आए नहीं, तो इसका मतलब रास्ते में जो है दादाजी और लड़का आया है, तो आंसर कौन होगा हमेशा, दादाजी। और यहाँ पर यही तो लिखा है, यू छोटा है डी से, ठीक है। अगला देखिए जेड छोटा है टी से, अब हमें जाना है जेड से टी। अब जेड से टी कैसे जाओगे आप, तो देखिए जेड हमारा है यहाँ पहले वाले में और टी कहाँ है दूसरे वाले में। अच्छा, या दोनों में क्या कोई कॉमन मिल रहा है, तो दोनों में कोई कॉमन भी नहीं मिल रहा है, तो हम क्या करेंगे, अब इसके तीसरे के थ्रू से जाएंगे। तो देखिए तीसरे के थ्रू हम कैसे जा सकते हैं, हमें पता है क्यू क्यू तीन पहले और तीसरे में कॉमन है, तो पहले हम जाएंगे जेड से क्यू और फिर हम जाएंगे क्यू से डी और डी से पी। अब देखिए पी से यहाँ दिया गया है तो पी से हम टी पर पहुंचेंगे, ठीक है। तो जब हम जेड से क्यू जाएंगे तो हम क्या पढ़ेंगे, जेड छोटा है क्यू से, तो छोटा वाला आया। फिर हम क्यू से डी जाएंगे तो क्या पढ़ेंगे, तब भी छोटा पढ़ेंगे। फिर जाएंगे डी से पी, तो डी छोटा है पी से। अब जब हम पी से जाएंगे टी तो क्या आएगा, बराबर। तो यहाँ भी देखिए दो ही सिंबल रास्ते में आए, छोटा और बराबर, तो आंसर क्या बनेगा, छोटा, ठीक है। तो इसका मतलब ये भी सही है। अगला देखिए यू बड़ा है टी से, अब हमें जाना है यू से टी। अब यू कहाँ है, ये भी पहले में, टी दूसरे में, तो फिर हमें देखिए तीसरे की सहायता लेनी पड़ेगी। तो पहले जाएंगे यू से जेड, तो रास्ते में सिंबल आएगा बराबर, फिर जेड से क्यू आएगा छोटा, ठीक है। फिर क्यू से जाएंगे डी, तो क्यू से डी, अब क्या पढ़ेंगे, फिर छोटा। अब डी से पी, तो डी छोटा है पी से। अब जाना है हमें पी से टी, तो क्या आएगा सिंबल, बराबर। तो रास्ते में छोटा आया बराबर आया, तो हमेशा आंसर कौन सा, छोटा वाला बनेगा। लेकिन यहाँ पर आंसर कौन सा है, बड़ा वाला, इसलिए यही जो है हमारा गलत हो गया, मतलब यही जो निष्कर्ष है वही गलत है हमारा, ठीक है। अगला देखो क्यू बड़ा है यू से, अब क्यू और यू जाना है हमें तो कैसे जाएंगे, देखिए क्यू और यू हमको पहले वाले में ही दिख रहा होगा, तो हमें जाना है क्यू से यू, तो क्यू से यू जाने के लिए पहले क्यू से जेड जाएंगे, तो इसको पढ़ेंगे क्यू बड़ा है जेड से, फिर जेड बराबर, तो बराबर आया, तो बड़ा बड़ा और बराबर आया है तो आंसर कौन बनेगा हमेशा बड़ा, यानी दादाजी, तो क्यू बड़ा है यू से। तो यहाँ पर जो है हमारा सिर्फ तीसरा वाला जो निष्कर्ष था वही हमारा क्या था, गलत था, ठीक है।
अगर आप इसको नहीं समझ पा रहे हैं तो अब आप हमारी जो है इन इक्वलिटी की क्लास देख लीजिएगा, वीडियो के प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी, वहां से आप फिर इसको विदाउट पेन पेपर आसानी से कर सकते हो देखते देखते। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए ये हमारा नंबर एनोलॉजी का क्वेश्चन है। जिस तरीके से पैंतीस का संबंध इक्कीस से है, चालीस का संबंध चौबीस से है, तो बताना है किसका संबंध जो है छत्तीस से बनेगा। अब देखिए यहाँ पर हम लॉजिक कैसे लगाएंगे। यहाँ पर हमने आपको बताया था प्राइम नंबर का लॉजिक लगेगा, स्क्वायर क्यूब लॉजिक लगेगा, या फिर डिफरेंस का लॉजिक लग सकता है, या फिर फैक्टर का भी लॉजिक लग सकता है। तो यहाँ अगर हम इनका डिफरेंस देखें तो इनके बीच का अंतर कितना आएगा, चौदह। अच्छा, इनके बीच का अंतर क्या चौदह है? नहीं, इनके बीच का अंतर तो बीस है। इसका मतलब ये लॉजिक तो काम कर नहीं रहा है। अच्छा, ये क्या यहाँ कोई स्क्वायर क्यूब का लॉजिक है? तो यहाँ पर कोई स्क्वायर क्यूब का भी लॉजिक नहीं है। अब पाँच तीन का यूज करके क्या किसी तरह इक्कीस बन सकता है? पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह में छह जोड़ दे तो इक्कीस, लेकिन ये लॉजिक भी यहाँ काम नहीं करेगा। अच्छा, पाँच तीन आठ हो जाएगा, आठ तीन चौबीस में तीन माइनस कर दें तो बन सकता है, लेकिन फिर से ये लॉजिक यहाँ काम नहीं करेगा। तो आखिर देखिए यहाँ लॉजिक क्या था, यहाँ फैक्टर का लॉजिक था सात गुणे पाँच, सात गुणे तीन, ठीक है, दोनों सात के फैक्टर थे। इसी तरीके से ये हो गया आठ गुणे पाँच और ये होगा आठ गुणे तीन, तो ये आठ के दोनों फैक्टर थे, तो ये हो जाएगा बारह गुणे तीन, तो आगे क्या आएगा बारह गुणे पाँच, यानी कि आंसर हमारा क्या आ जाएगा साठ, ठीक है। तो यहाँ पर साठ जो है वो राइट आंसर है। अब क्वेश्चन नंबर सेवन देखें तो यहाँ पर हमें बताना है कौन सा विषम है। अब देखिए यहाँ पर बाईं तरफ हमें जो है कुछ नंबर लिखे हुए हैं और दाईं तरफ कुछ लेटर लिखे हुए हैं। अब यहाँ जो लॉजिक आप लगाओगे, ऐसा तो नहीं सिर्फ नंबर में लॉजिक लगा दोगे या सिर्फ लेटर में लॉजिक लगाओगे, दोनों में जो है कुछ मिलता मिलाकर ही लॉजिक बनेगा। अब हमने बताया था जब भी लेटर आपके सामने आए तो सबसे पहले उनकी प्लेस वैल्यू ही लिख लेना आप। तो इसकी प्लेस वैल्यू अगर लिखें तो ये होगा तीन छः एक, इसकी प्लेस वैल्यू होगी एक छः नौ, ये हो जाएगा तीन दो चार और ये हो जाएगा छः दो पाँच, ठीक है। अच्छा, जैसे ही हमने ये नंबर लिखे तो क्या आपको यहाँ पर कुछ इन नंबर से कुछ समझ आया? देखिए यहाँ पर तीन सौ इकसठ लिखा है और तीन सौ इकसठ कितना होता है, उन्नीस का स्क्वायर होता है। इसी तरीके से एक सौ उनहत्तर किसका स्क्वायर होता है, तेरह का स्क्वायर होता है। और यहाँ पर तीन सौ चौबीस अठारह का स्क्वायर होता है और ये होता है छह सौ पच्चीस पच्चीस का स्क्वायर। तो अब आप ये देखिए क्या इन दो सभी का नंबर का यूज करके किसी तरीके से उन्नीस तेरह अठारह पच्चीस ये बनाया जा सकता है। तो देखिए अगर हम सभी को जोड़ दें तो कितना बन जाएगा, नौ सात सोलह तीन उन्नीस, तो इनको जोड़ने पर कितना बना उन्नीस, जो कि यहाँ क्या लिखा गया उन्नीस का स्क्वायर। और यहाँ पर छः चार दस तीन तेरह, तो यहाँ क्या है तेरह का स्क्वायर एक छः नौ, यहाँ नौ पाँच चौदह चार अठारह, तो अठारह का स्क्वायर, लेकिन यहाँ नौ पाँच चौदह एक पंद्रह ही होगा, जबकि यहाँ कितना लिखा है पच्चीस, इसलिए यही ऑप्शन हमारा जो है अलग हो गया। तो यहाँ पर क्या था, सभी नंबर को जोड़ करके स्क्वायर किया गया था, फिर जिस नंबर पे जो लेटर आता है वही लेटर लिख दिया गया। तो ये हमारे हो गए टोटल सात क्वेश्चन। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो अब ये हमारे सामने अगले तीन क्वेश्चन है, तो ये वीडियो को रोक कर आप जो है क्वेश्चन को सॉल्व करिए।
तो चलिए अब हम देखते हैं। देखिए यहाँ पर एक हमें बहुत लंबी जो है ये सीरीज दी गई है। अब यहाँ पर अगर हम ध्यान से देखें तो पहले ग्यारह है, चौदह है, फिर इकतीस, उसके बाद देखिए फिर जो है सीरीज यहाँ से घट गई चौदह, सोलह, चौंतीस, उसके बाद फिर सीरीज घट गई सत्रह, अठारह, सैंतीस। तो यहाँ हमें ये पता चल रहा है कि तीन नंबर के बाद में सीरीज घट जा रही है। तो हमने बताया था जब सीरीज जो है घटे बीच बीच में या फिर बढ़े तो वहां पर क्या होता है, मिक्स सीरीज होती है। अच्छा, यहाँ पर क्या डबल सीरीज मिक्स है या तीन सीरीज मिक्स है? तो यहाँ पर देखिए संख्या तीन के बाद रिपीट हो रही है तो ज्यादा चांस ये होते हैं कि तीन तीन सीरीज यहाँ पर हैं एक साथ। तो देखिए ग्यारह से अगर चौदह बनेगा तो कितना प्लस होगा, प्लस तीन। इसी तरीके से चौदह से अगर सत्रह बनाना है तो कितना प्लस होगा, तीन। अब सत्रह से अगर यहाँ पर हमें बताइए कितना आएगा, सत्रह में प्लस तीन कर देंगे तो यहाँ पर आना चाहिए कितना, बीस। ठीक है, अब यहाँ पर देखते हैं, देखिए यहाँ से चौदह से कैसे बनेगा, चौदह से सोलह प्लस दो और सोलह से अठारह यहाँ भी प्लस दो और अठारह से बीस प्लस दो। तो अब इकतीस में देखिए इकतीस से चौंतीस बना है यानी कि प्लस तीन हो जाएगा, और चौंतीस से सैंतीस बना यहाँ भी प्लस तीन हो जाएगा। अब सैंतीस से कितना बनेगा, प्लस तीन करके चालीस। यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, बीस कॉमा चालीस। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब यहाँ पर देखिए आपको एक इधर साइड में जो है छह अंकों के नंबर लिखे गए हैं और यहाँ पर दो अंकों के नंबर लिखे गए हैं। तो आखिर यहाँ पर किस तरीके से ये नंबर बनाए गए होंगे? देखिए यहाँ पर इन सभी का यूज करके किसी तरीके से चौदह बनाया जा सकता है। अब कैसे बनाया जा सकता है, हो सकता है सबको जोड़ दिया गया हो या फिर कुछ और भी हो सकता है। तो अगर यहाँ पर हम पहले सबको जोड़ के देखें, छः दो आठ, आठ पाँच तेरह, तेरह एक चौदह, चौदह दो चौदह और तीन सत्रह हो जाएगा। अच्छा, सत्रह से चौदह कैसे बनेगा, हो सकता है माइनस तीन कर दिया गया हो। तो आगे देखें क्या इसमें लॉजिक काम कर रहा है, आठ चार बारह, बारह चार सोलह, सोलह एक सत्रह और सत्रह और आठ पच्चीस हो जाएगा। तो पच्चीस में माइनस तीन करेंगे तो राइट आंसर हमारा बाईस होना चाहिए, जबकि बाईस हमारा ऑप्शन में नहीं है। तो इसका मतलब ये लॉजिक यहाँ पर तो काम नहीं कर रहा। अच्छा, और क्या कर सकते हो, देखो छह अंक हैं, यहाँ बनाना बनाना है चौदह, तो छह का डबल बारह और बारह में दो जोड़ दोगे तो चौदह हो सकता है। तो यहाँ भी छह अंक हैं तो यहाँ भी चौदह आना चाहिए, जबकि चौदह भी ऑप्शन में नहीं है। तो अब देखिए यहाँ पर है क्या, तो अगर इन तीन तीन संख्याओं को हम ध्यान से देखें तो ये किसी के क्यूब स्क्वायर है, है ना। तो देखिए पच्चीस छह सौ पच्चीस होता है पच्चीस का स्क्वायर और एक सौ इक्कीस होता है ग्यारह का स्क्वायर। अब अगर इन दोनों नंबर को हम माइनस कर दें पच्चीस और ग्यारह को, तो हमारा चौदह बन जाएगा। इसी तरीके से देखिए चार सौ चौरासी होता है हमारा बाईस का स्क्वायर और एक सौ चौवालीस होता है बारह का स्क्वायर। तो बाईस और बारह को जब माइनस करेंगे तो राइट आंसर हमारा क्या बन जाएगा, दस। ठीक है, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन। अब अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टेन, यहाँ हमें बताना है कोई कौन सी संख्या अलग है, विषम बताना है। तो यहाँ भी अगर हम ध्यान से देखें तो ये सारे नंबर जो है किसी ना किसी के स्क्वायर दिख रहे हैं, अगर आपको याद होगा तो। तो ये देखिए किसका स्क्वायर है, ये बारह का स्क्वायर है, ये सोलह का स्क्वायर है, ठीक है, एक सौ छियानवे किसका स्क्वायर है? चौदह का स्क्वायर है और ये तेरह का स्क्वायर है। अच्छा, अब जो है आप इन नंबर को ध्यान से देखिए, बारह, सोलह, चौदह, तेरह, तो यहाँ पर कोई संख्या जो है अलग दिख रही है आपको? तो अगर यहाँ हम ध्यान से देखें तो हमें तेरह संख्या अलग दिख रही है, क्योंकि हमें पता है तेरह जो संख्या है क्या है, एक प्राइम नंबर है, एक अभाज्य संख्या है, जबकि और सारी संख्याएं क्या हैं, भाज्य हैं। तो यहाँ पर जो लॉजिक था वो प्राइम नंबर का लॉजिक था, सिर्फ तेरह अभाज्य है, बाकी सभी क्या हो जाएंगी, भाज्य संख्या, इसलिए तेरह अलग हो जाएगा। तो ये हमारे हो गए टोटल दस क्वेश्चन। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो ये हमारे सामने अगले दो क्वेश्चन है, ये मिसिंग नंबर का क्वेश्चन है, यहाँ बताना है आपको कि इस फिगर में त्रिभुज कितने हैं, ठीक है। तो चलिए देखिए अपने आप कोशिश करके। तो चलिए अब हम देखते हैं इसमें, देखिए यहाँ पर हमें पता है कि ये जो बीच वाला नंबर है किसी तरीके से यूज करके इन सभी का बना होगा। अब क्या क्या हो सकता है भाई, हो सकता है कि नहीं दो नंबर का यूज करके जो है दो दो नंबर का यूज करके आपस में प्लस या माइनस करके कोई नंबर बनाया हो गया हो किसी तरीके से। अच्छा, यहाँ पर हो सकता है या तो चारों नंबर का यूज करके ये जो है चार बनाया गया हो। तो अगर हम देखें यहाँ, अगर हम पाँच और चार को जो है ऐड कर दें तो पाँच चार कितना हो जाएगा नौ, और तीन दो कितना हो जाएगा पाँच। अब नौ में से पाँच अगर माइनस कर दें तो चार बन जाएगा। क्या लॉजिक यहाँ काम कर रहा है, चार और तीन होता है सात, नौ आठ होता है सत्रह। अब सत्रह में से सात घटाओगे तो चौदह, सत्रह चौदह नहीं आएगा, ठीक है। तो इसका मतलब ये लॉजिक काम नहीं कर रहा है। अच्छा, और हम क्या कर सकते हैं, अब देखिए अगर हम इनको आमने सामने कुछ करें, पाँच तीन आठ, छः दो चार दो छः, तो आठ में से छः जाएगा तब भी कुछ नहीं बन पा रहा है। अच्छा, और हम क्या गुणा कर सकते हैं, पाँच दूना दस, चार तीन बारह, ये भी नहीं बन रहा है। और या सामने सामने कर सकते हैं, पाँच तिया पंद्रह, चार दूना आठ, तो पंद्रह में से आठ घटाएंगे वो तब भी नहीं बनेगा। तो आखिर देखिए यहाँ लॉजिक क्या है, यहाँ अगर इन सभी को नंबर को जोड़ दें तो चार तीन सात, सात पाँच बारह, बारह दो चौदह बन जाएगा। अब सोचिए किसी तरीके से चौदह से चार बनाया जा सकता है, या तो इनको आपस में हम मल्टीप्लाई करा दें चार एकम चार, या फिर इसमें से हम दस घटा दें। यही दो तरीके हैं चार बनाने के। तो देखिए अगले में कैसे बनेगा, अब नौ तीन बारह, बारह चार सोलह, सोलह और आठ कितना होता है चौबीस। अब सोचिए चौबीस से चौदह कैसे बना है, अगर आपस में मल्टीप्लाई करते हैं तो आठ बनेगा, लेकिन अगर दस इसमें हम माइनस कर दें तो चौदह बन जाएगा। इसका मतलब सभी नंबर को जोड़ करके माइनस दस कर दिया गया है। तो सात छः तेरह, तेरह आठ इक्कीस, इक्कीस पाँच छब्बीस हो जाएगा, और छब्बीस में दस माइनस करेंगे तो सोलह हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा हो गया मिसिंग नंबर का क्वेश्चन। अब देखिए यहाँ पर हमें जो है इस फिगर में बताने हैं कुल त्रिभुज कितने हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले त्रिभुज निकालने के लिए हमें पता होना चाहिए इस वाली बेसिक फिगर में कुल कितने त्रिभुज होते हैं। देखिए यहाँ हम काउंट करते हैं एक दो तीन चार, चार भागों में डिवाइड है, चार का डबल आठ, मतलब जितने भागों में डिवाइड है उसका डबल कर देंगे। तो अब यहाँ पर अगर देखें तो ऐसी चार बेसिक फिगर हमें दिख रही होंगी, एक दो तीन चार। अब क्या करेंगे, सबसे पहले हम एक एक फिगर में काउंट करेंगे। देखिए एक दो तीन चार, चार का डबल आठ यहाँ होंगे, आठ यहाँ होंगे, आठ यहाँ होंगे और आठ यहाँ होंगे। तो टोटल अब कितने हो चुके हैं, आठ चक्कू बत्तीस। अब देखिए क्या ऑप्शन कोई हमारा बत्तीस दिया गया है, तो अगर ऑप्शन देखें तो सोलह, अट्ठाईस, अठारह या चालीस या अधिक इससे, तो हमें पता है ऑप्शन ए होगा हंड्रेड परसेंट, लेकिन यहाँ पर होंगे कितने आखिर, क्या ये आप बता सकते हैं? देखिए यहाँ पर बत्तीस निकल चुके हैं, अब देखिए यहाँ पर और कितने होंगे जब हम इन दोनों फिगर को आपस में ऐड करेंगे। अभी तो एक एक फिगर काउंट किया, अब इन दोनों फिगर को जब काउंट कर, जो है मिलाएंगे तो यहाँ पर एक और एक दो, यहाँ पर दो निकलेंगे। इसी तरीके से इन दोनों फिगर को जोड़ने पर दो निकलेंगे और दो यहाँ पर निकलेंगे और दो इन दोनों को जोड़ने पर निकलेंगे, तो कितने हो गए, आठ टोटल और हो जाएंगे, यानी दो तो लिख चुके हैं, छह और होंगे, ठीक है। प्लस अब देखिए दो दो को जोड़ लिया हमने, अब तीन तीन को जोड़िए। जब एक दो तीन इन तीनों फिगर को जोड़ोगे जोड़ोगे आप तो एक ये बड़ा निकलेगा, ऐसे ही एक दो तीन इन तीनों फिगर, फिगर को जोड़ोगे तो एक ये बड़ा निकलेगा। तो यहाँ पर जब तीन तीन फिगर को आप जोड़ोगे तो इसी तरीके से चार लाइन है ना, तो चार हमें और एक्स्ट्रा निकलेंगे, तो टोटल कितने हो गए, बाईस दो छत, बाईस दो चौंतीस, बत्तीस दो चौंतीस, चौंतीस और छः चालीस और चार चौवालीस। तो यहाँ पर टोटल जो त्रिभुज हैं वो कितने हैं, चौवालीस, यानी ऑप्शन तो ए हो ही जाएगा चालीस या अधिक, ठीक है। तो फिक्स कितना है, चौवालीस। तो ये हो गए हमारे बारह क्वेश्चन। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह यह जो है यहाँ पर, ये हमारा डायरेक्शन का क्वेश्चन है। तो यहाँ पर देखिए कहा गया एक व्यक्ति एक स्थान से चलना आरंभ करता है और उत्तर की ओर तीन किलोमीटर जाता है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम इसको उत्तर की ओर चलाते हैं, तो हमें पता है उत्तर कहाँ होता है, ऊपर की तरफ। तो यहाँ से इसको हमने चला दिया कितना, तीन किलोमीटर, ठीक है। उसके बाद कहा गया वह पश्चिम की ओर मुड़ जाता है। अच्छा देखिए पश्चिम इधर होगा, ठीक है, पश्चिम की तरफ मुड़ जाता है और कितना चलता है, दो किलोमीटर। तो इसको पश्चिम की तरफ मोड़ के दो किलोमीटर ये हमने इसको चला दिया, ठीक है। अब इसके बाद कहा गया फिर वह उत्तर की ओर मुड़ जाता है और एक किलोमीटर जाता है। अब देखिए उत्तर कहाँ होगा, ऊपर की तरफ, तो ये उत्तर की तरफ जाता है, कितना जाता है, एक किलोमीटर। तो ये मान लिया हमने एक किलोमीटर है, ठीक है। आगे कहता है उसके बाद वह पूर्व की ओर पांच किलोमीटर जाता है। अब देखिए ये पूर्व की ओर जाएगा और कितना जाता है, पांच किलोमीटर। तो इसको हमने पूर्व की तरफ चला दिया, ये चला कितना, पांच किलोमीटर। तो ये हमारा फिगर जो है कंप्लीट हो गया है। अब हमसे पूछा गया है वह प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूर है, तो ये प्रारंभिक बिंदु है, ये अंतिम बिंदु है, तो हमसे ये वाली दूरी जो है पूछी गई है। अब देखिए यहाँ पर जैसे ही एक तिरछी लाइन बनी तो हमें पता है यहाँ पर क्या लगेगी, पाइथागोरस थ्योरम लगेगी। और पाइथागोरस थ्योरम कब लगती है, जब समकोण त्रिभुज होता है। तो पहले तो इसको हमें समकोण त्रिभुज बनाना पड़ेगा, जिसके लिए हमें ये लाइन जोड़नी पड़ेगी। अब ये समकोण त्रिभुज बन चुका है। अब अगर देखें तो बताइए ये वाली पूरी भुजा जो है यहाँ से यहाँ तक कितनी हो जाएगी, तो देखिए ये कितनी थी तीन और ये कितनी है एक, तो तीन और एक टोटल ये हो गई कितनी, चार, ठीक है। इसी तरीके से ये वाली भुजा कैसे निकालेंगे, देखिए ये कितनी थी दो, ये कितनी थी पांच, तो पांच में से दो माइनस कर दें तो हमें पता है ये वाली भुजा कितनी हो जाएगी, तीन, ठीक है। अब हमें निकालना है ये वाली भुजा, तो पाइथागोरस थ्योरम क्या कहती है, ये जो भुजा है इस भुजा की लंबाई जो होती है इन दोनों भुजाओं के वर्ग के योग के बराबर होती है। तो इनका देखिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगी, हम डायरेक्ट कर रहे हैं, ये हो जाएगा चार का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा सोलह, सोलह का स्क्वायर सोलह प्लस नौ, तो हो जाएगा 25। अब 25 जो है हमें पता है किसका स्क्वायर होता है, 5 का, तो ये भुजा कितनी आ जाएगी, 5 किलोमीटर, ठीक है। तो यहाँ से राइट आंसर हमारा हो गया 5 किलोमीटर। अच्छा, यहाँ पर अगर दिशा हमसे पूछी जाती कि प्रारंभिक बिंदु के सापेक्ष किस दिशा में, देखिए हम तीर चलाते कहाँ से, प्रारंभिक बिंदु से, तो तीर ऐसे जाता है लास्ट की तरफ ऐसे, ठीक है। अब ये तीर देखिए कहाँ जा रहा है, तो ये तीर जा रहा है ऊपर, ऊपर क्या होता है, उत्तर होता है, और ये तीर जा रहा है दाईं तरफ, और दाईं तरफ क्या होता है, पूर्व होता है। तो ये दिशा जो हो जाएगी वो हो जाएगी उत्तर पूर्व, ठीक है, ऐसे दिशा हम निकालते हैं। तो इसका राइट आंसर हो गया 5 किलोमीटर। अब देखिए अगला क्वेश्चन जो है हमारा वो सिटिंग अरेंजमेंट का है। तो यहाँ पर हमसे कहा गया 8 दोस्त P Q R S T U V और डब्ल्यू एक पंक्ति में उत्तर की ओर अभिमुख होकर बैठे हैं, यानी उत्तर की तरफ मुख करके बैठे हैं, ठीक है। फिर कहा गया क्यू ठीक पी के दाईं ओर पड़ोस में बैठा है। तो देखिए क्यू जो है पी के ठीक दाईं ओर पड़ोस में बैठा है, तो सबसे पहले हम किसको बैठाएंगे, पी को। तो यहाँ पर हमने बैठा दिया पी को। अब इसके ठीक दाईं ओर, अब दाएं हमारे अकॉर्डिंग होगा क्योंकि ये उत्तर की तरफ देख रहे हैं, तो इसके ठीक दाईं ओर यानी यहाँ पर कौन बैठा है, क्यू, तो ये हो गया क्यू, ठीक है। अब आगे देखिए कहा गया है जो कि पंक्ति में किसी एक अंतिम छोर पर बैठा है। अब देखिए जो किसके लिए आया है, दूसरे वाले के लिए यानी पी के लिए, जो कि कहाँ है, एक अंतिम छोर पर है, इसका मतलब ये यहाँ पर बाईं छोर पर बैठेगा। तो अब जितने भी व्यक्ति हैं सभी कहाँ बैठेंगे, दाईं तरफ। 8 है तो टोटल, तो ये 2 हो चुके हैं, 3 4 5 6 7 और 8, ठीक है, ये सभी को हमने बना लिया। अब आगे देखिए कहा गया क्यू टी के बाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठा है। ये जो क्यू है ये टी के बाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठा है, तो टी कहाँ बैठेगा, टी बैठेगा यहाँ पर, तभी तो क्यू बाएं तीसरा दिखेगा, 1 2 3, ठीक है। अब आगे देखते हैं डब्ल्यू और टी के बीच दो लोग बैठे हैं। अब देखिए डब्ल्यू और टी के बीच दो लोग बैठे हैं, तो 1 2 यहाँ भी हो सकता है, तो क्या यहाँ डब्ल्यू आ सकता है, नहीं आ सकता क्योंकि क्यू पहले से है। 1 2 यहाँ पर डब्ल्यू आ जाएगा, ठीक है, तो ये बैठ गया कौन, डब्ल्यू। उसके बाद कहा गया यू एस के ठीक पड़ोस में नहीं है। देखिए यू एस के ठीक पड़ोस में नहीं है और यू एस में से कोई भी नहीं आया है, तो इसको अभी हम छोड़ देंगे। फिर कहा गया और वी के ठीक बाईं ओर है, पड़ोस में है, तो वी के ठीक बाईं ओर पड़ोस में है, तो वी भी नहीं आया अभी, चलो इसको भी छोड़ो। आगे कहा गया वी और आर के बीच तीन लोग बैठे हैं। अब देखिए आर और वी भी नहीं आया, तो अब हमें पॉसिबिलिटी जो है वो बनानी ही पड़ेगी। तो यहाँ पर देखिए कहा गया यू एस के ठीक पड़ोस में नहीं है और वी के ठीक बाईं ओर पड़ोस में है। अब वी के ठीक बाईं ओर पड़ोस में कौन है, यू। तो देखिए वी के बाईं ओर पड़ोस में यू है, तो वी यू, जो है यू यहाँ आ सकता है, वी यहाँ आ सकता है। दूसरी कंडीशन ये बन सकती है यू यहाँ आ सकता है, वी यहाँ आ सकता है, क्योंकि यू जो है वी के ठीक बाईं ओर पड़ोस में है। अब देखिए यहाँ से आगे कहा गया था वी और आर के बीच तीन लोग बैठे हैं। अब देखिए मान लीजिए वी अगर यहाँ बैठा है तो क्या वी और आर के बीच तीन लोग बैठ सकते हैं, 1 2 3, कभी भी नहीं बैठ सकते। तो इसका मतलब वी यहाँ तो बैठेगा नहीं, तो इसका मतलब वी कहाँ बैठेगा, यहाँ पर, और यू यहाँ पर। अब देखिए वी और आर के बीच तीन लोग बैठ जाएंगे, 1 2 3, तो यहाँ कौन बैठे जाएगा, आर, ठीक है, ये हो गया आर। अब बचा कौन, तो बच गया एस, तो जो कि यहाँ पर बैठ जाएगा। और एस के बारे में कहा क्या गया था, यू एस के ठीक पड़ोस में नहीं है, तो यू एस के ठीक पड़ोस में भी नहीं है, ठीक है। तो ये हमारी अरेंजमेंट हो गई कंप्लीट। अब हमसे पूछा गया है क्यू और टी के बीच में कौन बैठा है, तो देखिए क्यू और टी के बीच में कौन बैठा है, आर और एस, यानी कि ऑप्शन नंबर जो है हमारा एक वो सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा हो गया सिटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन। तो अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पर अपने, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर ये हमारे सामने अगले तीन क्वेश्चन है, तो इसमें आपको बताना है कि विषम कौन सा है। तो देखिए यहाँ पर अगर आप इसको पासा मानकर भी जो यहाँ पर विषम निकालते हैं तो निकाल लेंगे भाई, छह का विपरीत एक होता है, पांच का विपरीत दो होता है। इसी तरीके से चार का विपरीत तीन होता है, छह का विपरीत एक होता है, चार का विपरीत तीन होता है, लेकिन पांच का विपरीत एक नहीं होता, दो होता है। तो यही हमारा अलग हो जाएगा। तो चार का विपरीत तीन, पांच का विपरीत दो। और दूसरी तरीके से ये भी कर सकते हैं आप, सभी को जोड़ दोगे तो चौदह यहाँ भी बनेगा, चौदह यहाँ भी बनेगा और चौदह यहाँ भी बनेगा, जबकि यहाँ बन रहा है तेरह, तो ये हमारा अलग हो जाएगा। अगला है वेन डायग्राम का, तो बनाना है पिता चाचा और चाची के बीच में। अब देखिए जैसे आप पिता के और चाचा के बीच पढ़ोगे तो क्या सभी पिता चाचा होते हैं? सभी पिता चाचा नहीं होते, लेकिन कुछ पिता चाचा होते हैं। इसी तरीके से चाचा से पिता जब पढ़ोगे तो सभी पिता चा, सभी चाचा पिता नहीं होते, लेकिन कुछ चाचा पिता होते हैं। तो पिता और चाचा के बीच में डायग्राम बन जाएगा कुछ का, ये पिता होगा, ये चाचा हो गए। अब बात आती है चाची की, तो देखिए चाची तो अलग हो जाएगा, ऐसा तो नहीं है कुछ पिता चाची होती है या कुछ चाचा चाची होती हैं, तो चाची तो अलग हो जाएगी, इसलिए यहाँ पर ये डायग्राम जो है इसका राइट होगा, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन है, ये देखिए एक सीरीज दी गई है, लेटर सीरीज। यहाँ पर हम क्या करते हैं, सबसे पहले प्लेस वैल्यू ही जल्द लिखते हैं जल्दी से। तो आठ, ग्यारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, यह बाईस, पच्चीस, दो और छः, चार, चार, छः, आठ, ठीक है। अब यहाँ से देखिए दो, अब यहाँ से आप पहले पहले लेटर को कंपेयर कर लीजिए, दो से आठ प्लस छः, आठ से आठ प्लस आठ, फिर आठ से सोलह से बाईस प्लस छः, तो यहाँ प्लस छः हुआ, यहाँ प्लस आठ हुआ और आगे फिर प्लस छः हुआ। तो आगे देखिए क्या हो गया, बाईस से चार जोड़ोगे तो प्लस आठ ही होगा, क्योंकि बाईस आठ होता है तीस और छब्बीस से कितना ज़्यादा चार, ये चार आ गया। तो आगे अब क्या जुड़ेगा, प्लस सिक्स, तो छः चार कितना हो जाएगा दस, यानी कि यहाँ पर जे आ जाएगा। फिर दूसरा देखिए, अब देखिए जे से कितने ऑप्शन शुरू हैं हमारे, तो यहाँ से देखिए तीन ऑप्शन एक तीन और चार जो है जे से शुरू हैं, लेकिन अब लास्ट वाला अगर आप देख लो तो जल्दी आंसर आ जाएगा। देखिए छः से चौदह हुआ है प्लस आठ, चौदह से बीस प्लस छः और बीस से दो कितना हो गया बीस दो, अब देखिए अट्ठाईस का मतलब भी दो होता है, इसका मतलब प्लस आठ हुआ है, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, प्लस छः होगा, तो अब आगे क्या हो जाएगा, प्लस आठ हो जाएगा, आठ आठ सोलह, यानी कि राइट आंसर पी होगा। तो लास्ट लेटर जिसमें पी होगा वही आंसर हो जाएगा, जे और पी। तो पहला ऑप्शन हमारा इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे हो गए अगले तीन क्वेश्चन। तो चलिए अब जल्दी से जो तीन क्वेश्चन हमारे बचे हैं वो भी यहाँ पर हम देख लेते हैं। तो ये क्वेश्चन देखिए हमारा सिलॉग का है, क्वेश्चन नंबर अठारह।
अब यहाँ से पहला निष्कर्ष दिया गया है, कुछ नीले कार नहीं है। अब देखिए नीले कहाँ है दूसरे कथन में, कार कहाँ है पहले कथन में, तो इन दोनों को जोड़ना पड़ेगा। तो देखिए लाल लाल दोनों में कॉमन है और ये निगेटिव है ये पॉजिटिव है, तो लाल ये निगेटिव में हमेशा सौ रहता है, पॉजिटिव में ये पचास रहेगा। सभी का मतलब सौ होता है और कोई का मतलब भी निगेटिव में सौ होता है। तो देखिए लाल लाल कॉमन में भी मिल गया और किसी एक की वैल्यू सौ होनी चाहिए या तो दोनों की वैल्यू सौ है, तो इसका मतलब कनेक्शन बन जाएगा। तो यहाँ से देखिए हम इसको क्या पढ़ सकते हैं, जब पॉजिटिव निगेटिव मिलते हैं तो हमेशा निगेटिव ही बनता है और निगेटिव ही है, तो कुछ नीले कार नहीं है, यही तो लिखा है कुछ नीले कार नहीं है। भाई कुछ का मतलब पचास, निगेटिव में कार कितना होगा सौ, तो ये भी सही है, ठीक है। अब दूसरा देखते हैं कोई भी लाल कार नहीं है। अब देखिए लाल और कार हमें एक साथ पहले कथन में दिख रहा है, तो ये निकलेगा पहले कथन से, पहला निगेटिव है तो ये भी देखिए निगेटिव से निगेटिव बनेगा। कोई का मतलब सौ होता है, निगेटिव में कार सौ रहेगी। यहाँ भी दोनों सौ हैं, ऊपर भी दोनों सौ हैं, इसका मतलब ये भी सही है। तो यहाँ पर क्या होगा, दोनों ही निष्कर्ष जो है अनुसरण करते हैं, ठीक है। अब अगला देखिए ये हमारा एक रैंकिंग का क्वेश्चन है। कुल बयालीस छात्र पूर्व की ओर पंक्ति में खड़े हैं, दाहिने छोर से नेहा। अब देखिए यहाँ से थोड़ा सा समझिए आप, जैसे ये व्यक्ति पूर्व की तरफ अगर ऐसे मुख करके खड़े हैं, अब इस इस वाले ऐसे जो खड़े हैं इनको अगर हम ऐसे पलट दें तो ये जो है बायां छोर हो जाएगा, ठीक है, और ये हो जाएगा दायां छोर, ठीक है। तो इसको हम इस तरीके से भी बना सकते हैं, ठीक है। तो समझ गए होंगे आप। तो इसको जो है हम अब इस तरीके से बनाएंगे, ठीक है। तो ये हो गया इधर बायां छोर, ठीक है। अब यहाँ से क्वेश्चन देखिए कहा गया दाहिने छोर से नेहा का स्थान सोलहवां है, तो ये दायां छोर हम मान लेते हैं, यहाँ से नेहा का स्थान है सोलहवां, तो ये नेहा हो गई सोलहवें स्थान पर। उसके बाद कहा गया विनीता बाईं ओर से छब्बीसवीं है, तो ये यहाँ से मान लेते हैं विनीता का बाएं छोर से स्थान कितना है छब्बीसवां, तो ये विनीता हो गई बाएं छोर से छब्बीसवें स्थान पर। अब इसके बाद कहा गया यदि मंगला नेहा के दाएं सातवें स्थान पर खड़ी है, मंगला जो है नेहा के दाएं सातवें स्थान पर खड़ी है, इसका मतलब ये इससे सात स्थान पीछे खड़ी होगी। यहाँ पर कौन, मंगला। अब देखिए क्या मंगला का स्थान आप बता सकते हो दाईं तरफ से? भाई ये नेहा दाईं तरफ से सोलहवें स्थान पर थी और ये इससे सात स्थान पीछे है, यानी सोलह से सात माइनस कर देंगे तो कितना हो जाएगा नौ। तो ये जो मंगला है ये दाहिने से नौवें स्थान पर आ गई। अब हमसे देखिए पूछा क्या गया है, तो पंक्ति के बाएं छोर से मंगला की स्थिति क्या है, मतलब मंगला का स्थान बताना है बाएं छोर से, ठीक है, यहाँ से। तो हमें यह पता है कि कुल छात्रों की संख्या कितनी है बयालीस। तो जब भी एक ही व्यक्ति का दाएं से स्थान पता हो, बाएं से निकालना हो, तो हम एक ज़्यादा में से घटा देते हैं, यानी तैंतालीस से। तैंतालीस से कितना, अब इसका दाएं से स्थान कितना है नौ, तो नौ घटा देंगे तैंतालीस से कितना आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा चौवालीस, चौंतीस, ठीक है, चौंतीस। तो राइट आंसर हमारा क्या है चौंतीस, यानी ऑप्शन नंबर एक जो है इसका वो सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये टोटल हो गए हमारे उन्नीस क्वेश्चन। अब देखिए एक क्वेश्चन है जो कि आपका अर्थमेटिक इक्वेशन का है, इसको आपको जो है खुद से सॉल्व करना है और कमेंट करके बताइएगा कि इसका राइट आंसर क्या होगा, ठीक है। तो दोस्तों आपको ये प्रैक्टिस सेट कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा, और पसंद आया हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो अब हम आपसे मिलते हैं किसी नेक्स्ट क्लास में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद, वंदे मातरम।